हेलो फ्रेंड्स, स्वाद अर्चना में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए बिना कड़वाहट के भरवा करेले की रेसिपी लेकर के आई हूँ। तो इसके लिए हम मीडियम साइज़ के करेले ले लेंगे और करेले को अच्छी तरीके से पानी से धो लेंगे और इन करेले को हम ऊपर और नीचे से थोड़ा-थोड़ा इस तरीके से काट देंगे और चाकू से हम इनको थोड़ा-थोड़ा सा ऊपर से छील लेंगे। तो बहुत ही पतला-पतला हमें इनको ऊपर से छीलना है, बहुत मोटा नहीं छीलिएगा। कुछ लोग इनको बिना छील करके भी बनाते हैं, मैं इनको छील कर बनाती हूँ।
फ्रेंड्स, करेले हमारे सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं और डायबिटीज़ पेशेंट के लिए तो बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। बहुत से लोग भरवा करेले इसलिए नहीं खाते हैं क्योंकि भरवा करेले बनाने में तेल ज़्यादा लगता है, जिसकी वजह से वो बहुत ऑयली हो जाते हैं। तो आज मैं आप लोगों को एक ऐसा तरीका बताऊंगी जिससे कि सिर्फ एक चम्मच तेल में आप बहुत सारे करेले बना सकते हैं।
तो अब ये करेले मैंने छील लिए हैं। फ्रेंड्स, इन छिलकों को हम फेंकेंगे नहीं, इसका इस्तेमाल मैं इसी रेसिपी में करने वाली हूँ। वीडियो को ध्यान से देखिएगा। अब हम करेले को बीच से हम कट कर लेंगे मसाला भरने के लिए। ऊपर हम थोड़ा सा छोड़ करके इस तरीके से काटते हुए नीचे लेके आएंगे और नीचे भी थोड़ा सा हम छोड़ देंगे और बीच से इसको फैला करके देख लेंगे कि अंदर कीड़े तो नहीं हैं। फ्रेंड्स, हमें इसको ऐसे काटना है कि नीचे की तरफ से बिल्कुल भी ना कटने पाए, नहीं तो हमारा मसाला निकल जाएगा। तो मैं आपको दूसरा भी दिखाती हूँ। ऊपर से मैंने इस तरीके से इसको छोड़ करके और चाकू से ऐसे काटते हुए नीचे लेकर के आना है और नीचे फिर मुझे थोड़ा सा इसको छोड़ देंगे और फिर इसको हम फैला करके देख लेंगे। तो देखिए, बहुत ही अच्छी तरीके से करेले को मैंने काट लिया है और तो मैं सारे करेले को इसी तरीके से काट लूँगी। तो बस ये ध्यान में रखिएगा फ्रेंड्स कि नीचे की तरफ से बिल्कुल भी ना कटने पाए, सिर्फ एक तरफ से ही हमें काटना है। तो ये देखिए, सारे करेले कट करके रेडी हो गए हैं। तो अब मैं क्या करूँगी, इसमें मैं नमक लूँगी। नमक को पहले मैं बीच में इस तरीके से लगा लूँगी और फिर उसके बाद मैं बाहर भी नमक को इसी तरीके से रगड़ करके लगा दूँगी। तो नमक हम इसलिए लगाते हैं कि जिससे कि करेले की कड़वाहट निकल जाएगी। तो हमें इस तरीके से अच्छी तरीके से नमक पूरे करेले में लगा लेना है, अंदर और बाहर दोनों तरफ से मुझे लगाना है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन अवश्य दबाइएगा, जिससे कि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत प्राप्त हो जाएगी। तो ये आधे घंटे के लिए मैं नमक लगा के छोड़ दूंगी। अब मैं मसाले को रोस्ट कर लेती हूँ। मसाले को रोस्ट करने के लिए कढ़ाई गर्म हो चुकी है, तो इसमें हम दो चम्मच साबुत धनिया डाल देंगे और दो चम्मच ही साबुत सौंफ डाल देंगे। तो इसमें धनिया और सौंफ की मात्रा ज़्यादा पड़ती है। और एक चम्मच जीरा डाल देंगे और आधी चम्मच मेथी दाना डाल देंगे। तो इसमें मेथी दाना हमें बहुत ही कम डालना है, नहीं तो इस मसाले का स्वाद ख़राब हो जाता है, हमारे करेले अच्छे नहीं बनेंगे और इनको हम अच्छी तरीके से रोस्ट कर लेंगे। तो हमें इतना रोस्ट करना है कि इसमें एक अच्छी सी महक आने लग जाए। तो देखिए महक आने लग गई है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और फ्लेम बंद करने के बाद भी हम इनको चलाते रहेंगे, नहीं तो ये मसाले जल जाएंगे। अब इनको हम निकाल करके हम मिक्सर जार में इनको पीस लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसको पीस लिया है। ये देखिए कुछ इस तरीके से पीसा है। ये हल्का सा दरदरा होना चाहिए, बिल्कुल महीन नहीं होना चाहिए। अब इसको हम बाउल में निकाल लेंगे। अब इसमें हम तीन चम्मच पिसी खटाई डाल देंगे और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और आधा चम्मच गरम मसाला डाल देंगे और दो चुटकी इसमें हींग डाल देंगे और एक चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। और ये मैंने सात से आठ लहसुन की कलियां ली थी, इसको मैंने कूट लिया था, इसको भी डाल देंगे। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो आप स्किप कर सकते हैं। और ये मैंने एक प्याज लिया था, इसको मैंने चॉपर में डाल करके चॉप कर लिया था। तो इसको आप अगर चॉप नहीं करना चाहते हैं तो आप इसको बारीक बारीक काट लीजिएगा, लेकिन मिक्सर जार में इसको डाल करके बिल्कुल भी नहीं पीसिएगा, नहीं तो ये एक पेस्ट जैसा बन जाएगा। तो मसाले में ये डाल करके हम चला लेंगे इसको अच्छी तरीके से। तो ये देखिए मैंने सारे मसाले अच्छी तरीके से मिक्स कर लिए। अब आधे घंटे हो गए हैं। तो अब ये करेले को मैं पानी में अच्छी तरीके से धो लूँगी रगड़ रगड़ करके, जिससे कि इसका सारा नमक निकल जाएगा और सारी कड़वाहट इसकी निकल जाएगी। तो ये देखिए इस तरीके से हमें करेले को रगड़ना है और रगड़ करके इसके बाद मैं इसका पानी अच्छी तरीके से हाथ से निचोड़ करके सारा पानी निकाल दूँगी। तो ये सारे करेले इस पानी में मैं डाल दूंगी और फिर से इसी तरीके से रगड़ रगड़ कर सारा नमक इसका निकाल दूंगी मैं। फ्रेंड्स, करेले में पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए, इसको हमें अच्छी तरीके से निचोड़ करके पानी निकालना है। तो अब ये देखिए सारे करेले मैंने पानी में अच्छी तरीके से धो करके निचोड़ के निकाल लिया। अब इसमें हम एक चम्मच नमक डाल देंगे इसी मसाले में और नमक डाल करके इसको हम अच्छी तरीके से चला लेंगे। अब इसमें हम एक चम्मच चीनी डाल देंगे, क्योंकि इसकी खटास को हम बैलेंस करने के लिए चीनी डालते हैं। आप चाहें तो इसको गुड़ भी चीनी की जगह गुड़ भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब ये करेले को मैं बीच से थोड़ा सा फैला लूँगी और ये मसाला इसमें मैं भर दूंगी इस तरीके से। देखिए अंगूठे से ऐसे दबा दबा करके मसाला अच्छी तरीके से इसमें भर देना है।
तो ये देखिए मैंने मसाला इसमें अच्छी तरीके से भर दिया है। मैं एक दूसरा भी आपको दिखाती हूँ। इसमें भी मैंने मसाला डाल करके अंगूठे से ऐसे दबा करके इसमें अच्छी तरीके से फिलअप कर दिया। तो मैं सारे करेले को इसी तरीके से मसाला भर दूंगी। तो ये सारे करेले रेडी हो गए और बाकी का बचा हुआ मसाला आप फ्रिज में रख दीजिए। और
तो फ्रेंड्स, मैं आपको यहाँ पे एक टिप्स देना चाहूँगी, क्योंकि कुछ लोगों की शिकायत होती है कि मेरे करेले से मसाला निकल जाता है। तो इस तरीके से एक धागा लेंगे और इस धागे को हम करेले में चारों तरफ से इस तरीके से लपेट देंगे, जिससे कि इसके मसाले बाहर नहीं निकल पाएंगे। तो मैं एक और आपको करके, करके दिखाती हूँ। देखिए इस तरीके से धागा लेंगे और चारों तरफ ऊपर से लेके नीचे तक धागा को हम लपेटते चले जाएंगे। फिर हम नीचे से हम ऊपर की तरफ फिर इसी तरीके से धागा लपेटते हुए आएंगे और धागे को तोड़ देंगे। तो ये देखिए मैंने दो करेले इस तरीके से आपको बना के दिखाए हैं। बाकी करेले मैं बिना धागा लपेट के ही बनाऊंगी।
तो अब मैंने ये कुकर चढ़ा दिया था गैस में और इसमें मैं ये छिलके जो है अब मैं इसमें यूज़ करूंगी। तो ये छिलके को मैं कुकर में नीचे पूरी तरीके से फैला दूंगी। तो ये तली में मैंने पूरे छिलके फैला दिए हैं। अब इसी में आप दो चम्मच पानी भी डाल सकते हैं, मैंने नहीं डाला है। अब ये करेले को मैं इसी में रख दूंगी। तो हमें इस तरीके से रखना है कि इसमें जो मैंने मसाला भरा है वो ऊपर की तरफ रहे। तो ये देखिए सारे करेले मैंने इस कुकर में रख दिए हैं। अब इसका मैं ढक्कन बंद कर दूंगी और मैं ढक्कन बंद करके इसको इतना तब तक पकाऊंगी जब तक इसमें एक सीटी आने वाली हो, तब हम इसको गैस को बंद कर देंगे। तो देखिए इसमें सीटी आने वाली थी, मैंने गैस को बंद कर दिया है। अब इसका हम पूरा प्रेशर निकाल देंगे, फिर उसके बाद कर-, कुकर को खोल के देखेंगे। तो ये देखिए करेले हमारे अच्छी तरीके से पक चुके हैं। अब इन करेले को मैं सेलो फ्राई कर लूँगी। तो इसके लिए मैंने एक प्लेट में करेले निकाल लिए हैं। तो जो ऊपर से थोड़ा-थोड़ा अगर मसाला निकल जाता है तो आप उंगली से इस तरीके से इसको अंदर दबा कर दीजिए।
तो अब ये कढ़ाई गर्म हो चुकी है, इसमें हम एक चम्मच तेल डाल देंगे। और ये मैंने सरसों का तेल लिया है, ये सरसों के तेल में ही करेले बनाइएगा, बहुत swadisht बनते हैं। अब इसमें हम एक एक करके ये करेले सेलो फ्राई कर लेंगे। देखिए इस तरीके से हमें करेले रखने हैं कि मसाले ऊपर की तरफ रहने चाहिए। तो ये जो मैंने कट का निशान लगाया था वो ऊपर की तरफ ही रखिएगा, नहीं तो मसाले जल जाएंगे अगर हम नीचे पहले रख देंगे, इनको नीचे की तरफ करके रखेंगे तो। अब इन करेले को हम मीडियम, लो टू मीडियम फ्लेम में इनको हम सेलो फ्राई करेंगे।
फ्रेंड्स ये तरीका मैंने अपनी मम्मी से सीखा है, मैं हमेशा इसी तरीके से करेले बनाती हूँ। अब इनको हम पलट लेंगे
जिससे कि ये नीचे तरफ से भी अच्छी तरीके से पक जाएंगे। तो इन्हें हमें नीचे की तरफ से बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, नहीं तो मसाले नीचे से जल जाएंगे। बस ये सारे करेले मैंने घुमा घुमा करके इनको हमें इसी तरीके से सेलो फ्राई करना है।
ये देखिए, तो फ्रेंड्स ये सेलो फ्राई कुछ थोड़े थोड़े हो चुके हैं। देखिए इनका कलर थोड़ी देर बाद और भी डार्क हो जाएगा। तो जितना ये डार्क हो जाते हैं उतना ही खाने में टेस्टी लगते हैं करेले। फ्रेंड्स, इन करेले को हम पहले से भी बना करके रख सकते हैं, जिससे कि ये पंद्रह दिन करेले बहुत ही अच्छी से चल सकते हैं। इनको आप बना करके फ्रिज में रख लीजिए और जब भी खाने हो तो आप इनको सेलो फ्राई कर सकते हैं। तो ये सिर्फ पाँच मिनट में बन के रेडी हो जाते हैं। तो ये देखिए, इस तरीके से मैंने घुमा घुमा करके सारे करेले सेलो फ्राई कर लिए हैं।
तो लीजिए, ये तैयार हैं भरवा करेले, सिर्फ एक चम्मच तेल में बने हुए। इनको आप इंजॉय कीजिए। मैं मिलती हूँ अगली बार एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।